तो बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं कि जो उन्होंने cyber crime में कंप्लेंट करवाई है online fraud के रिलेटेड, ऑनलाइन स्कैम के रिलेटेड, वो कंप्लेंट कितने दिनों में रिजॉल्व हो जाती है और आपका जो पैसा है वो कितने दिनों में वापस मिलेगा, किस तरीके से वापस मिलेगा। अब इस टॉपिक को जानने के लिए काफ़ी लोगों ने मुझे कमेंट्स भी किए थे। इंस्टाग्राम पे भी बात करूँ तो मुझे डेली के 30 से 40 मैसेज आते हैं जो मुझे पूछते हैं कि हमारे साथ स्कैम हो गया, आगे हमें क्या करना चाहिए, हमें कंप्लेंट कैसे करनी है, या फिर हमने कंप्लेंट करवा दी उसका जो पैसा है हमें कैसे वापस मिलेगा, किस तरीके से वापस मिलेगा और कितने दिनों में वापस मिलेगा। अब इतनी ज़्यादा मैसेज का रिप्लाई कर पाना तो भाई इम्पॉसिबल होता है, बट स्टिल मैं रिप्लाई करता हूँ, वहाँ पे लोगों को बताता हूँ, बट ये काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है, बट स्टिल मैं ट्राई करता हूँ कि मैं सबका रिप्लाई दे पाऊँ, बट नहीं हो पाता है। तो फिर इसीलिए आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि मैं यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन होते हैं सभी का रिप्लाई कर पाऊँ, सभी को बता पाऊँ कि हाँ आप ये प्रोसेस कर सकते हो, उसके बाद और इतने दिनों में आपका पैसा वापस मिलेगा। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को ध्यान से देखना, because अगर आप एक छोटा सा पार्ट भी स्किप कर दोगे तो आगे जाके आपको दिक्कत आएगी, फिर वही इन्फॉर्मेशन ढूंढने के लिए आप लोग हंड्रेड वीडियोस को सर्च करोगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पे नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब और इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी online fraud या फिर इसी तरीके का शिकार हुए हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी हाँ, अगर आपने online fraud या ऑनलाइन स्कैम के रिलेटेड अपनी जो कंप्लेंट है national cyber crime reporting portal पर रजिस्टर करवा दी है, उसके बाद आप वेट कर रहे हो आपकी कंप्लेंट कितने दिनों में रिजॉल्व हो जाएगी और आपका पैसा कितने दिनों में आपको वापस मिल जाएगा। तो ये डिपेंड करता है अलग अलग सिनेरियो के ऊपर और आपकी कंप्लेंट के ऊपर, आपने कंप्लेंट किस तरीके से की है और आपकी कंप्लेंट की परफॉर्मेंस क्या है। कुछ तो लोग ऐसे भी होते हैं जिनके साथ स्कैम होता है, स्कैम होने के बाद वो 10 से 15 मिनट में आपकी कंप्लेंट को रजिस्टर करवा देते हैं national cyber crime reporting portal पर। और ये बिल्कुल सच है, मेरे पास ऐसे मैसेज भी आते हैं कि हमने हमारे साथ fraud हुआ था और हमने यूट्यूब पे जाके सर्च किया, मेरी वीडियोस मिल जाती हैं, अप्रोक्स दूसरे या तीसरे नंबर पर देख लेते हैं लोग, तो वहाँ पे उन्हें काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। उसके बाद वो फटाफट जाके कंप्लेंट को रजिस्टर करवा देते हैं। कंप्लेंट अगर आप क्विकली रजिस्टर करवाते हो तो उसके बाद क्या होता है कि जो national cyber crime reporting portal वाले हैं, जो बैंक में आपका पैसा गया है उस बैंक अकाउंट को फ्रीज कर देते हैं, उस बैंक अकाउंट को लॉक करते हैं। तो उसके बाद जिस भी स्कैमर के अकाउंट में पैसा गया है वो पैसा को विड्रॉल नहीं करवाता है, वो पैसा वहीं पर फंस जाता है। तो उसके बाद काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपका पैसा आपको वापस मिल जाएगा। इनकेस अगर नहीं मिलता है तो फिर आप क्या कर सकते हो, आपको मैसेज आएगा पहले तो cyber crime रिपोर्टिंग पोर्टल की तरफ से कि जो अकाउंट के खिलाफ आपने कंप्लेन करवाई थी वो बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिया गया हमारी तरफ से और पैसा वहीं पर लॉक कर दिया गया। मैं आपको एक स्क्रीनशॉट भी दिखाता हूँ। अब ये रिसेंटली मेरे एक सब्सक्राइबर का मेरे पास आया था कि उन्होंने कंप्लेंट में भी पंद्रह मिनट के अंदर करवा दी थी, तो उनका जो पैसा cyber crime ने मतलब फ्रीज कर दिया। तो उनके बाद cyber crime वाले बोलते हैं कि आप पुलिस स्टेशन में जाओ और पुलिस स्टेशन से मतलब जो भी होता है साइन सुइन करवा लो, और उसके बाद क्या करना होता है, यहाँ पे एक्शन आपको खुद ही लेना होगा जब आपका पैसा cyber crime वालों ने होल्ड पे करवा दिया है। उसके बाद आपको अपनी बैंक में Contact करना पड़ेगा या फिर जिस भी तरीके से आपने पेमेंट को ट्रांसफ़र किया वहाँ पे आपको Contact करना पड़ेगा और उन्हें बोलना पड़ेगा कि हमने ऐसे तरीके से पेमेंट की थी और हमारे साथ स्कैम हो गया और cyber crime वालों ने ये पैसा फ्रीज भी कर दिया है। तो वहाँ पे आपको एक चार्ज बैक का फॉर्म फिल करना होगा। चार्ज बैक का फॉर्म फिल करने के बाद इंक्वायरी होगी, इंक्वायरी होने के बाद आपका जो पैसा आपको वापस मिल जाता है। बट यहाँ पे भी आपको एक चीज़ नोटिस करनी पड़ेगी, इस चीज़ को आप लोग कॉल करके भी करवा सकते हो, बैंक जाके भी करवा सकते हो। कॉल करके अगर आप करवा रहे हो तो एक चीज़ आपने ध्यान देनी है, वो चीज़ कौन सी है, मोस्टली कॉल सेंटर्स में क्या होता है, कॉल का इतना ज़्यादा बर्डन होता है ना कि वो लोग जब आप कॉल करते हो तो आपकी कंप्लेंट तो वो लोग नोट कर लेते हैं, बट सेव नहीं कर पाते हैं, तो रिक्वेस्ट नंबर जनरेट नहीं होता, कंप्लेंट आगे फॉरवर्ड नहीं होती है। मेरे साथ खुद ये कई बार हो चुका है। तो जब भी आप कॉल कर रहे हो तो वहाँ पे कोशिश किया करो कि वो आपको बोलेंगे कि हाँ सर जल्दी जल्दी अपनी डिटेल बता दीजिए, जो भी आपके साथ हुआ वो बता दीजिए, because वो कॉल एंड करना चाहते हैं, नेक्स्ट कॉल आ रही, कॉल का बर्डन बहुत ज़्यादा है। तो कई बार ऐसा भी होता है कॉल के बर्डन के चक्कर में पूरी कंप्लेंट तो नोट कर ली, अगली कॉल आ गई, वो आपकी कंप्लेंट सेव नहीं करते, कंप्लेंट ऐसे स्किप कर देते हैं और अगली कॉल पे वो लोग बात करना स्टार्ट कर देते हैं। तो वहाँ पे इस केस में बोलते हैं कि आपको रिक्वेस्ट नंबर है, कंप्लेंट नंबर आपको वाई एस एम एस आ जाएगा, तो कई बार नहीं आता, सोचते हो आपकी आपने तो कंप्लेन करवा दी, आप कुछ दिन बाद पता करते हो तो कंप्लेन हुई नहीं होती और आपका पैसा वापस नहीं मिलता है। तो यहाँ पे आप एक काम कर सकते हो, जब भी आपको बोलेंगे कि आपका कंप्लेंट नंबर आपको वाई एस एम एस आ जाएगा, वाई ईमेल आ जाएगा, तो आप यहाँ पे एक बोल सकते हो कि मैं यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ, कंप्लेंट सबमिट करके मुझे कंप्लेंट नंबर लिखवा दीजिए। वो कंप्लेंट नंबर आप लोग नोट करके रख सकते हो, उसके बाद थोड़े टाइम बाद आप उसे ट्रैक कर सकते हो, उससे आपको डिटेल मिल जाएगी कि आपका पैसा कितने दिनों में वापस आएगा और आपकी कंप्लेंट का स्टेटस क्या है, कितना टाइम लगेगा और चार्ज बैक करवाने के लिए उस पर अगर कोई दिक्कत आ रही तो वो आप फिर आगे इन्वेस्टिगेट करवा सकते हो। तो काफ़ी लोग मुझसे ये भी पूछते हैं कि हमारा 50 परसेंट पैसा वापस आ चुका है, 70 परसेंट आ चुका है, 80 परसेंट आ चुका है, जो बचा हुआ पैसा है वो हमें कब मिलेगा, कैसे मिलेगा और इसके लिए कोई एक्स्ट्रा फॉर्म तो नहीं फिल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको बताता हूँ, अगर आपने किसी पॉलिसी को हिट नहीं किया है, because अगर यहाँ पे पॉलिसीज होती हैं कुछ, अगर आपने तीन दिन से पहले करवाया तो आपको हंड्रेड परसेंट रिफंड मिलेगा, तीन दिन के बाद करवाते हो तो वहाँ पे आपको कुछ पैसा डिडक्ट होता है। तो अगर आपने इस तरीके की किसी पॉलिसी को हिट नहीं किया, तीन दिन से पहले करवाया, तो यहाँ पे आपको चांसेस है कि आपको हंड्रेड परसेंट पैसा वापस मिल जाएगा। यानी कि अगर आपका फिफ्टी परसेंट या सेवेंटी परसेंट, एटी परसेंट आ चुका है तो बाकी का पैसा भी आपको वापस मिल जाएगा। सेकंड कंसर्न यहाँ पे ये हो सकता है कि जिस भी अकाउंट में आपने पैसा ट्रांसफ़र किया है उस अकाउंट के पर्सन ने थोड़ा सा पैसा निकाल लिया और जो बचा हुआ पैसा वो फ्रीज कर दिया गया और फ्रीज करने के बाद आपको वापस मिल चुका है, तो ये भी एक कंसर्न होता है। तो अगर इस तरीके से हुआ है तो भाई वो पैसा तो ऑलरेडी जा चुका है, उस पर आगे इंक्वायरी होगी तो उसमें और टाइम लग सकता है, और अगर नहीं होगा तो फिर आपका पैसा कुछ दिनों में ही वापस मिल जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं सेकंड टॉपिक के बारे में। सेकंड टॉपिक ये होता है कि आपने complain fraud के रिलेटेड करवाई बट कंप्लेन करने में आपने डिले करवा दिया, जो cyber crime जिसने भी आपके साथ किया है वो पैसा ऑलरेडी उसने विड्रॉल करवा लिया है। विड्रॉल करवाने के बाद cyber crime वाले इस चीज़ को आगे नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में फॉरवर्ड करते हैं, वो आपसे पूरा स्टेटमेंट वगैरह लेते हैं, जो भी आपके साथ हुआ पासबुक की जो होगी स्टेटमेंट वो निकाल के वो लेंगे और उसके ऊपर आगे की इंक्वायरी करेंगे। बट इसमें कोई भी टाइम फिक्स नहीं होता, because वो जो पर्सन होता है स्कैमर वो एक ही लोकेशन पे तो नहीं होता, स्कैम करके वो आगे भी निकल जाता है, तो उसको ट्रेस करने में टाइम लग सकता है। कितना लगेगा, एक दिन लगेगा, दो दिन लगेगा, दस घंटे लगेंगे या फिर एक महीना लगेगा, एक साल भी लग सकता है। इसके लिए कोई भी टाइमिंग अभी तक नहीं बताई गई है।
और थर्ड कंसर्न लोगों का ये आता है कि कई लोगों ने इंटरनेशनल ट्रांसफ़र किया होता है कोई पेपाल से या फिर किसी और तरीके से, तो वहाँ पे fraud हो जाता है, तो उस पैसे को आप लोग कैसे रिकवर करा सकते हो। इनकेस अगर आपने पेपाल से या फिर पेनियर से किया है ट्रांसफ़र तो वहाँ पे आप लोग उनके कस्टमर केयर में बात कर सकते हो। यहाँ पे 99% चांसेस होते हैं कि आपका पैसा वहीं से आपको रिटर्न मिल जाएगा, बिकॉज जो पेपाल है या फिर पेनियर इस तरीके की जो साइट है वो काफ़ी ज़्यादा सिक्योर होती है। बट इनकेस अगर आपके अकाउंट में नहीं आता है तो उस टाइम पे आप लोग बैंक को Contact कर सकते हो, वो आपका वहाँ पे फॉर्म वगैरह फिल करवाएंगे, उसके बाद वो आपका पैसा वापस मिल जाएगा। बट पेपाल और पेनियर से बहुत ही कम लोग ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बट मेरे पास कंसर्न आते हैं तो इस वजह से मैं आपको ये वाली चीज़ भी क्लियर कर देता हूँ। बिकॉज अगर आप पेपाल में कंप्लेंट करते हो तो वहाँ पे एक्शन काफ़ी ज़्यादा तेज़ लिया जाता है और आपका पैसा आपको जल्द से जल्द वापस मिल जाता है, बिकॉज सभी चीज़ें वेरीफाइड होती हैं, तो वहाँ पे कोई स्कैम वाला ज़्यादा खतरा नहीं होता है। तो एक और कंसर्न यहाँ पे आता है, कई लोगों को कंप्लेन करना नहीं आता किस तरीके से करते हैं। तो अगर आप कॉल पे करना चाहते हो तो 1930 का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप पढ़े लिखे हो, आपको मोबाइल फ़ोन वगैरह अच्छे तरीके से चलाना आता है, सभी फॉर्म वगैरह फिल करना आता है, तो मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप लोग ऑनलाइन जाके अपनी कंप्लेंट को रजिस्टर करवाओ। बिकॉज मैंने ऐसी कंप्लेंट्स भी देखी, मेरे पास यूजर्स कुछ आते हैं, सब्सक्राइबर आते हैं, वो लोग कॉल पे कंप्लेंट करवाते हैं, वहाँ पे फॉर्म भी अच्छे तरीके से फिल नहीं किया गया होता, सभी डिटेल्स नहीं होती है। बिकॉज जो नहीं पढ़ा लिखा है वो डिटेल्स भी अच्छे तरीके से नहीं बता सकता, ट्रांजेक्शन नंबर या कुछ इस तरीके से, तो वहाँ पर वो लोग एन ए एन ए डाल देते हैं। तो इस तरीके को अगर आप स्किप करना चाहते हो, बिकॉज अगर आधी इन्फॉर्मेशन रहेगी तो उन्हें भी इन्वेस्टिगेट करने में थोड़ी दिक्कत आएगी, बिकॉज उसी नंबर को ट्रैक करके वो आगे डिटेल्स निकालते हैं, बट वही नंबर नहीं होगा तो फिर उन्हें थोड़ी सी मुश्किल नहीं, ज़्यादा मुश्किल भी आ सकती है। तो मैं प्रेफर करूंगा आप लोग अगर पढ़े लिखे हो तो खुद का फॉर्म आप खुद भी फिल कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं, वहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से इन्वेस्टिगेट हो जाता है। तो यहाँ पे एक और कंसर्न मेरे पास बहुत ज़्यादा आता है कि हमने अपनी कोई भी डिटेल नहीं बताई, किसी भी तरीके की डिटेल नहीं बताई, कोई ओटीपी भी शेयर नहीं किया, कोई कार्ड नंबर नहीं बताया, बट स्टिल हमारा पैसा किसी ने निकाल लिया है। तो इस केस में आप लोग क्या कर सकते हो, अगर इनकेस आपके साथ बैंक में ये fraud होता है या फिर कार्ड में होता है, तो दोनों ही केसेस में आप लोग डायरेक्टली बैंक को Contact कर सकते हो, वो डिटेल को वेरीफाई करेंगे। स्टिल अगर आपने कोई भी इन्फॉर्मेशन फॉरवर्ड नहीं की, कोई भी ओटीपी नहीं बताया, तो यहाँ पे आप जीरो लाइबिलिटी को क्लेम कर सकते हो, यहाँ पे आपको आपका पैसा पूरा वापस मिल जाएगा। बट यहाँ पे कंडीशन यही होती है कि आपको तीन दिन से पहले अपनी कंप्लेंट बैंक में जाके रजिस्टर करवानी होती है। अगर आपके साथ कार्ड में, क्रेडिट कार्ड में fraud होता है, बिकॉज क्रेडिट कार्ड जो होते हैं वहाँ पे बिना ओटीपी के पैसा निकाल लिया जाता है, तो अगर आपके साथ क्रेडिट कार्ड का fraud होता है तो वहाँ पे हर कार्ड के साथ कोई ना कोई आपको पॉलिसी ज़रूर दी जाती है, उस पॉलिसी को आप लोग क्लेम कर सकते हो। आप बता सकते हो कि हमने अपना कोई भी नंबर शेयर नहीं किया, कोई भी ओटीपी नहीं शेयर किया, फिर हमारा जो पैसा किसी ने निकाल लिया। तो वहाँ पे आप तीन दिन से पहले अगर आप अपनी कंप्लेंट को फाइल कर दोगे तो आपका हंड्रेड परसेंट पैसा आपको वापस मिल जाता है। तो गाइस यही थे कुछ मेन टॉपिक्स जिसके रिलेटेड मुझे काफ़ी ज़्यादा क्वेरीज आती है। होपफुली यहाँ पे मैंने सब कुछ आपको क्लियर कर दिया है। स्टिल अगर कुछ रह गया हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। तो कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना, बिकॉज अगर कई लोग नहीं जानते तो उन्हें भी ये इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और मिलते हैं नेक्स्ट इस तरह की किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।